अलो दोस्तों आप सब कैसे हैं? आज सिखाने जा रही हूँ एक और लेडी्ज सॉक्स ये बहुती सुंदर बने हुए हैं और ये मैंने पूर नंबर के साइज के बनाए हैं और फाइप नंबर के चाहिए तो आप 49 फिंदे से बनाए शिक्स नम्मर के 57 फिंदे से बनाएं इसी तरह से आप छोटा बड़ा कर सकती हैं और जीरो साइज बनाना है तो 31 फिंदे से बनाएं तो इसी तरह से ये छोटे बड़े बन सकते हैं और ये मैंने 41 फिंदे से बनाया है मेरी वीडियो परसंद आये तो लाइक करें सस्क्राइब करें एंड सेर जरूर कीजिएगा ताकि मेरा नौटिविकेशन मिल सके और नई नई वीडियो आप देख सके चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं मैंने दो कलल लिए हैं और ये देखें नई नम्मर की सलाई यूज कर रही हूँ आप फिंदे किस तरह से डालेंगे सिंगल बूल से फिंदे को डालना है इस तरह से आपको फिंदे डालने हैं तो फिंदे डाल लेती हूँ फिर मैं आपको बताती हूँ कि कितने फिंदे मैंने डाली की देखो, मैंने 41 फिंदे डाल लिए हैं, और यह फोड नम्मर की साइज की बना रही हूँ, अगर आपको फाइप नम्मर की बनानी है, तो 49 फिंदे में बनाएं, 6 नम्मर की 57 फिंदे में बनाएं, इसी तरह से आप बड़ा चोटा कर सकते हैं, अगर और चोटा जैसे 3 तो पैंतिस फिंदे में जीरो नम्मर का साइज आएगा तो आप 27 फिंदे में बनाएं इसी तरह से बड़ा छोटा आप बना सकते हैं इसको कि इसमें मैंने यह देखें दो कलर लिए हैं अब देखें यहां से एक फिंदे को बना लिया अब यहां पर कि इस तरीके से आपको फिंदे को बढ़ाना है यह देखें चाहिए इस तरीके से अंटा लगाते हुए बना लें मैंने अंटा लगाते हुए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे चवदे पंडरे सोले सत्रे अठारे उन्नेस फिंदे बिन लिये अब देखें यहां पर इस तरीके से आपको मार कर एक लगा लेना है और इस तरह से फिंदे को बढ़ा लेना है अब इदर भी इस तरह से हम फिंदे को बढ़ाएंगे पहले फिर मार कर लगाएंगे आप देखें उन्नेस फिंदे इदर बिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंडरे, सोले, सत्रे, अठारे और एक उन्नेस उन्नेस के बाद देखें फिर से एक मार कर लगा लेंगे और यहां पे इस तरह से फिंदे को बढ़ा लेंगे इसको इस तरह से अब उल्टी तरफ से हमें उल्टा उल्टा इस तरह से बुनते हुए कम्प्लीट कर लेना है यह देखें, मारकर को इस वाली सलाई पे ले लेंगे और इस तरह से बुनते जाएंगे पूरी रोज उल्टी तरफ से मैं कम्प्लीट कर लेती हूँ फिर आपको फिर से देखें, यहाँ पे एक फिंदे बिना था, आप हम दो फिंदे बिनेंगे और फिर अंटा लगाएंगे इस तरह से और यहाँ भी हम मारकर लगा लेंगे अब बीच में देखिएगा इस मारकर को इस वाली सलाई पे आप यहाँ पे देखें इस तरह से अंटा लगाएंगे बीच के फिंदे तीन हम सीधे बिनेंगे जो बढ़ाए हुए फिंदे हैं वो बीच में इसी तरह से होते जाएंगे यह देखें पूरी रो इसी तरह से मैं कम्प्लीट कर लेती हूँ और बैक साइड से भी हम उल्टा उल्टा बनाते हुए कम्प्लीट कर लेते हैं फिर मैं आपको दिखा यह देखें फिर से आप देखें तीन फिंदे हो गए इस तरह से चार फिंदे इसको इदर कर लेंगे अब बीच में और आप देख लेए मैं साइट साइट से एक एक फिंदे को बढ़ा रही हूँ बीच में दो फिंदे बढ़ा रही हूँ ये देखें इधर कर लेंगे अब यहाँ पर इस तरह से लगाएंगे अंटे को लगाते हुए अब यहाँ पर गिनेंगे एक दो तीन चार पांच फिर अंटे लगाया तो यहाँ पर साथ फिंदे हमने बढ़ा लिए इसी तरह से हमें बीच में दस फिंदे करने हैं 5 फिंदे साइट से हो जाएंगे 5 इधर हो जाएंगे इसी तरह से 20 फिंदे इसमें बढ़ जाएंगे तो मैं इतना कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखो मैंने 5 फिंदे बढ़ा लिए हैं 1, 2, 3, 4, 5 तो यहां पर देखें यहां तक बढ़े हूए हैं एक फिंदा मेरे पास फैले से था 1, 2, 3, 4, 5 पांच फिंदे यहां पर बढ़ा हूए हैं 10 फिंदे यहां पर 5 यहां पर तो 20 फिंदे मैंने यहां पर बढ़ा लिए हैं 41 फिंदे डाले हुए तो 61 फिंदे यहां पर हो गए है आप देखें पूरी रो हम इसी तरह से उल्टा उल्टा इसको बनाते हुए कम्प्लीट कर लेंगे आप फिंदे नहीं बढ़ाएंगे तो मैं कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ अब देखें यहां पर मैं डिजाइन डालूँगी तो यह देखें दो फिंदे इस तरह से दो फिंदे इस तरह से और दो फिंदे इस वाली कलर से यलू कलर से डालेगे पूरी रो में हमें दो फिन्दे ग्रीन और दो फिन्दे यलू तो कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ यह देखो पूरी रो मेंने कम्प्लीट कर ली है अब यहां से देखें जो जैसा है बैसा ही बुनते हुए कम्प्लीट कर लेना है यह देखें ग्रीन है तो हम ग्रीन से बुनेंगे यलू है तो हम यलू से बुनेंगे और फिंदों को जादा नहीं कीचना है बूल को इस तरह से रखना है थोड़ा लूज करके नहीं तो ये खिचेगी पूरी रोग कम्प्लीट कर लेती हूँ फिर आपको आंगे का बचाती हूँ फिर इसे देखें इधर हमने पूरा कम्प्लीट कर लिया है अब इधर देखें अब हम कलर को चेंज कर देंगे अब ग्रीन की जगे पे यलो आ जाएगा यलो की जगे पे ग्रीन आ जाएगा पूरी रोग में हमें इसी तरीके से बनाना है कलर चेंज करते हुए जाना है और उधर से जो जैसा है वैसा ही बना लेना है तो मैं कर लेती हूँ फिर मैंने डिजाइन को कम्प्लीट कर लिया है अब डिजाइन नहीं पड़ेगी आप देखें ग्रीन से हम सारे फिंदे ग्रीन कर लेंगे इस तरह के से इधर से भी हम इसी तरह से बुन लेंगे और सीधे तरफ से भी हम पूरी चलाई को इसी तरह से बुनेंगे तो बुन लेती हूँ फिर आंगे की डिजाइन आपको बताती हूँ यह देखो हमने पूरी रो को complete कर लिया है अब डिजाइन का pattern change हो जाएगा आप देखें यहाँ पे इस वाले फिंदे को उतार लिया आप यहाँ पे देखें बैक साइट धागा किया एक सीधा बुल लिया अपनी साइट बुल को उल्टा बिल लिया बाहर साइट सीधा उल्ट यह देखें सीधा एक फिंदे को उल्टा बनाना है तो एक फिंदे को हम सीधा बनाएंगे तो रो को हम पूरा complete कर लेते हैं फिर मैं आपको आंगे का डिजाइन बताती हूँ यह देखें अब सीधी तरफ अब सीधी तरफ हमें क्या करना है इस वाले फिंदे को उतार लिया है अब देखें उल्टा फिंदा हम नॉर्मल बिनेंगे इस तरह से आप सीधे को देखें सीधा फिंदा यह है तो यहां से हम सलाई को नहीं डालते हुए यहां से सलाई को डा अब फिर से देखें अब यहां से हम फिंदे को नहीं डालेगे सलाई को अब हम एक फिंदे को एक सलाई नीचे से जाएंगे इस तरह से दूल को अपनी साइड उल्टे फिंदे को बनाएंगे अब फिर से देखें, यहां से हम सलाई को नहीं डालना है, एक सलाई नीचे से जाना है, इस तरह से उल्टे फिंदे को हम नॉर्मल फिंदे बिंते हैं, उसी तरह से बिंते जाएंगे और सीधे फिंदे को सिर्फ एक सलाई नीचे से जाना है, इस तरह से यह देखें तो ये रो हम पूरी कम्प्लीट कर लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं देखें उल्टी तरफ उल्टी तरफ से हमें क्या करना है ये उल्टा फिंदा है तो इस तरह से हमने ले लिया बैक साइड दांबूल को करेंगे अब फिर से जिस तरह से हमने सीड़ी साइड फिंदे को बिना था उसी तरह से बुनना है ये देखें उल्टे फिंदे को हम नॉर्मल फिंदे को बिनेंगे जैसा बिनेंगे और सीड़े फिंदे को एक सलाई नीचे से जाएंगे ये देखें यह दोनों तरफ से हम डिजाइन रहती है यह देखें पूरी रो में हमें इसी तरी तो सीधी साइट आ जाती हूँ फिर आपको आंगे की डिजाइन बताती हूँ यह देखो यहाँ पर अब सीधी साइट हम उसी तरह से बनाएंगे जिस तरह से बना रही हूँ दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, सोले, सत्रे, अठारे, अठारा फिंदे मैंने यहां तक भिल लिये हैं अब देखें, यहां पर हम मारकर लगा लेंगे इस तरह से, यह देखें, इस तरह से आपको मारकर लगा लेना है यह देखें मारकर लगा लिया, आप यहां पर देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आट, नो, यह देखो दस, ग्यारे, तो ग्यारे फिंदे हमने यहां से लिके यहां तक ग्यारे भिल लिये, अब बीच के यह देखें, यह सेंटर को फिंदा है, इधर उदर उल्टे फिंदे हैं अब देखें, इस तरह से हमें सलाई को डालते हुए, इस तरह से कर लेना है, यह देखें, अब यहां पर हम तीन का एक करेंगे, तीन का एक कर लिया, अब यहां पर देखें, जिस तरह से डिजाइन पढ़ रही है, उसी तरह से पढ़ेगी, दो हो गए, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे तो ग्यारे फिंदे मिल लिए, अब अपनी साइट धागे को करेंगे और यहाँ पे अठारे फिंदे, यह बचे हुए, अठारा बिल लिते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, सोले, यह देखें, सत्रे, और यह अठारे तो अठारे फिंदे हमने साइट साइट रखे हुए हैं, और बीच में, बाकी फिंदे बीच में हैं, तो पूरी लोग को इसी तरह से अब उल्टी साइट से कम्प्लीट कर लेती हूं, फिर आपको दिखाती हूं, आप फिर से देखें एक बार, यहाँ पे देखें, अठार साथ, आठ, नोफ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंदरे, सोले, सत्रे, अठारे है, अठारे के बाद यहाँ पे ग्यारे फिंदे, ग्यारे थे तो अब दस फिंदे बिनेंगे, यह देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, अब यहाँ पे देखें, यह वाली, सेन्टर वाला फिंदा है, तो इस तरह से, यहाँ पे, तीन का एक करना है, इस तरीकी से, तो यह डिजाइन की शुरुआत हो गई है, इसी तरह से आपको, जो दस दस फिंदे हैं, वो इसी तरह से बनेंगे। और, इहां पे 18 फिंदे चलाय है वो इसी तरह से 18 फिंदे चलते रहेंगे। अब और ईल्टे फिंदे आ गए हैं इसके साइट मे। mike, ईसी तरह से उपर तक बना लेटी हूं, यह 10 फिंदे कम कर लेटी हूं इता हैं। फिर मैं आपको दिखाओ, मैंने फिंदे कम कर लिए, अब 18 फिंदे इदर हैं, 18 इदर हैं, एक फिंदे को बीच में बचाए, तो 18, 18 दूनी 36 और 1 37, 37 फिंदे बचे हुए हैं, अब देखें, उपर की साइड में बाउडर बनाऊगी, तो बाउडर किस तरह से बनेगा, ये द कम्प्लीट कर लेंगे, ये देखें, इसी तरह से हमें यहां पर एक सलाई ये कम्प्लीट हो जाएगी, और दूसरी सलाई उदर से, तीसरी सलाई इदर से, तो टोटल 4 सलाई निकालनी हैं, तो 4 सलाई निकालने के बाद में, आप पर उदर से, आप देखें, जिस तरह से हमें यहां पर डिजाइन डाली है, इसी तरह से हम यहां भी डालेंगे, तो एक बार देख लेए, ये देखें, अब 2-2 फिंदे हम इसी तरह से करते जाएंगे, दो हम यलो कलर से, और 2 हम ग्रीण, वाउडर कहने, इसी तरह से हम बनाएंगे, तो चा सलाईब्ल ये डिजायन बाली और चासलाई हम उपर की साइट», जिस तरह से हम नीचे बनाया है इसी तरह से ओपर बनाएंगे, तो मैं इतना बना लेती हूँ बाउडर फिर मैं आपको दिखाए आप देखें यहां पे दो काई करते में इसको उतार देना है यह देखें ना ज्यादा लूज और ना ज्यादा टाइट नौर्मल हाथ को चलाना है इसी तरह से मैं उतार लेती हूँ फिर आपको दिखाए मैंने उतार लिया है इस दागे को कट कर दिया है इस तरह से हमें फीच लेए यह देखो मैंने उतार लिया है अब इस तरह से आपको सिल लेना है यह देखें इसको मिलाते हुए सिल लेना है यहां देखें पहले पक्का कर लेना है ताकि यहां से खुले लिए इस तरी तरी से सिल्ले को मैंने सिल्ली है इसकी फिटिंग भी बहुत सुन्दर आई हुई है यह देखें एक दम से बहुत सुन्दर लग रही है यह देखें इस तरह से हमें कर दो से कंता है यह देखें